Welcome to our channel the SR Academy. आज हम लोग देखने वाले हैं previous year important question paper objective का है, जो क्लास टेन के लिए है और ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आने वाले एग्ज़ाम के लिए। इसमें से बहुत सा सवाल ऐसा है जो कि एग्ज़ाम में आता है। ये हम लोग देख रहे हैं सेट फोर का, ठीक है। <clears throat> चलिए इसका सबसे पहले वाले सवाल पे आते हैं। इसमें लिखा है 135 यानी 135 को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफलों के रूप में व्यक्त कीजिए, यानी कि लिखिए। देखिए हर बार का ये रिपीट सवाल है, आप अगर देखे होंगे तो इससे पहले भी ऐसा बहुत सारा सवाल हम लोग कंप्लीट किए हैं। इससे पहले जो हम लोग कंप्लीट करवाए थे वो सेट वन टू थ्री फोर, ये फोर तो चल रहा है। तो इससे पहले हम लोग एक से लेकर तीन तक का जो सेट देखे हैं जिसमें ये सारा जो सवाल है वो करवाया गया सवाल है। तो देखिए इसमें लिखा है एक सौ पैंतीस का अभाज्य गुणनखंड। चलिए इसमें हम लोग सबसे पहले इसका एलसीएम लेते हैं, इसकी एलसीएम हम लेके यहाँ दिखाते हैं। एक सौ पैंतीस है, इसका एलसीएम लगाए हैं पाँच से पहले, पाँच पहले दस बार लिखा है, मैंने पाँच दो बार में लगाए हैं दस हो गया, और ये तीन बज गया पैंतीस हो गया, तीन से लगाए हैं। इसका जो आंसर है फाइव थ्री थ्री थ्री, यानी कि तीन गुना तीन गुना तीन गुना पाँच, ठीक है। इसका जो पहला का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। लिखा है ट्वेंटी सिक्स और नाइन्टी वन, यानी कि इक्यानवे और छब्बीस का एचसीएफ दिया है तेरह। तो पूछा जा रहा है कि बताइए कि इसका एलसीएम कितना होगा, ठीक है। जैसा कि हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं, देखिए फॉर्मूला क्या है कि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, और जब इन दोनों नंबर का एलसीएम और एचसीएफ को मिलाया जाता है या लाया जाता है तो उनको जो मल्टीप्लाई करते हैं वो हमेशा इक्वल होता है। पहली संख्या यहाँ पे दिया हुआ है छब्बीस, दूसरी संख्या दिया हुआ है इक्यानवे, एलसीएम पता नहीं, और एचसीएफ दिया हुआ है तेरह। देखिए एचसीएफ क्या दिया हुआ है तेरह, महत्तम समावर्तक का मतलब एचसीएफ दिया हुआ है तेरह और लघुत्तम समावर्तक पूछा गया है, यानी कि इसका एलसीएम पूछा गया है, ठीक है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो <clears throat> जो जो दिया है, पहली संख्या बिठा दी है, दूसरी संख्या बिठा दी है, एलसीएम नहीं पता, एचसीएफ बिठा दिए, ये मल्टीपल में इधर आके डिवाइड हो गया। तो तेरह एकम तेरह, तेरह सती इक्यानवे, बच गया छब्बीस गुना सात, तो गुना करने पर वन एटी टू, यानी सेकंड का जो आंसर हो जाएगा वन एटी टू, ठीक है। सेकंड का आंसर वन एटी टू, यानी option number B. Question number three पे आते हैं। लिखा है नाइन्टी वन और फोर जीरो फोर, यानी कि चार सौ चार, फोर हंड्रेड फोर का एचसीएफ फाइंड करना है। तो एचसीएफ क्या होता है देखिएगा, हायर कॉमन फैक्टर होता है कि इसमें से सबसे हायर कॉमन फैक्टर कौन सा है। चलिए देखते हैं। तो एचसीएफ फाइंड करने का बहुत सारा ऐसा तरीका है, हम एक छोटा सा अभाज्य गुणनखंड तरीका का इस्तेमाल किए हैं। और सबसे पहले 94 का, सॉरी 96 का हम लोग क्या किए हैं, अभाज्य गुणनखंड किए करते हैं तो दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन आता है, ठीक है। और चार सौ चार कर करेंगे तो इसमें दो गुना दो गुना एक सौ एक आया हुआ है, ठीक। अब जरा एचसीएफ का मतलब क्या है, जो दोनों में जो कॉमन नंबर है उन दोनों कॉमन नंबर को हमको पिक करना है। तो ये दोनों में से एक कॉमन नंबर पिक हुआ, और इन दोनों में से एक कॉमन नंबर पिक हुआ, ये अभाज्य गुणनखंड का विधि है, ठीक है। तो दो गुना दो यानी कि ऑप्शन कितना हो जाएगा चार, तो चार हो गया है। और बाकी अगर एलसीएम पूछ लिया जाए तो दोनों में से कॉमन और बाकी जो भी नंबर बचा है सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, सबको मल्टीप्लाई कर देने से जो आंसर आएगा वो हो जाएगा आपका एलसीएम, ठीक है। तो एलसीएम निकालने के लिए अभाज्य गुणनखंड विधि का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यही तरीका होता है निकालने के लिए, बाकी और भी तरीकाएं हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं यहाँ पे फोर, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं, लिखा है धनात्मक समपूर्णांक निम्नलिखित में से किस रूप में होता है। देखिए क्या पूछा गया है, धनात्मक सारा नंबर ही धनात्मक, प्लस में सारा ही है। समपूर्णांक, सम का मतलब होना चाहिए सम संख्या, ठीक है। इसके लिए सबसे आसान तरीका क्या है कि आप क्या करो कि इसके लास्ट डिजिट को देखो, तो लास्ट डिजिट में क्या है वन, विषम संख्या है। लास्ट डिजिट में क्या है वन, विषम संख्या है। लास्ट डिजिट में क्या है थ्री, जो विषम संख्या है। यानी इसमें क्या है कि देखो लास्ट डिजिट में सम संख्या भी नहीं है, विषम संख्या भी नहीं है, जहाँ कुछ नहीं हम यहाँ पे इसको प्लस जीरो लिख सकते हैं, प्लस जीरो लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या है, ये सम संख्या है, यानी इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number C, sorry option number D. समझ में आ रहा है? चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, लिखा है द्विघात बहुपद शून्यकों का योग क्या है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है ना, ये सवाल ही गलत दिया हुआ है, गलत नहीं दिया है मतलब आधा दिया हुआ है। यहाँ पे द्विघात बहुपद बोला तो यहाँ बहुपद तो दिया हुआ होना चाहिए ना, तो बहुपद यहाँ दिया ही नहीं है, यानी कि आंसर जो है वो इनकम्प्लीट है। तो इसे हम लोग कैसे कंप्लीट करें, छोड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, लिखा है यदि शून्यकों का योग फोर है और शून्यकों का गुणनफल है वन, तो बताइए द्विघात बहुपद क्या होगा। इससे पहले वाले सेट में बहुत सारे कंप्लीट कराए हैं। देखिए क्या लिखा है, शून्यकों का योग जिसे हम लोग अल्फा प्लस बीटा कहते हैं, कितना दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है, ठीक है। और शून्यकों का गुणनफल कितना है, वन दिया है। हमें एक छोटा सा फॉर्मूला मालूम होता है, एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योग गुना x plus alpha into beta, यानी शून्यकों का गुणनफल। एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस अल्फा प्लस बीटा, यानी शून्यकों का योग कितना है फोर, यहाँ पे हो गया एक्स प्लस एस, और शून्यकों का गुणनफल यानी अल्फा इंटू बीटा कितना है वन। तो यहाँ पे ये जो पूरा का पूरा बना है द्विघात समीकरण बना है, और हमें ये जीरो को नहीं लेना है, ठीक है। ये जीरो नहीं होगा, यानी बहुपद कहाँ से कहाँ तक होगा। अब देखिए जो बहुपद है वो आपका दूसरा पेन से कर देते हैं रेड से, ताकि समझ में आए। ये जो है आपका यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक है। चलिए यानी आंसर हो जाएगा x square minus four x plus one, x square minus four x plus one. चलिए ऑप्शन में देखते हैं कहाँ पर है।
X square minus four x plus one, यानी ऑप्शन नंबर सी में। ठीक है, चलिए एक से छः तक सवालों में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देखिए आने वाले जो एग्जाम है ना वो ज़्यादा कुछ नहीं, सेम इस तरह का ही सवाल देने वाला है, इसमें कुछ बदलता नहीं है। तो हम लोग आगे देखते हैं। ये प्रीवियस ईयर का है लेकिन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी टाइप का सवाल पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सिक्स कंप्लीट कर लिए थे, सेवन आता है। लिखा है किसी बहुपद px के लिए ग्राफ आकृति में दी गई बहुपदों के शून्यकों की संख्या बताइए। तो आप देखिए जो ग्राफ दिया हुआ है उस ग्राफ में आप देखिए वो जो कर्व खींचा गया है वह कर्व एक्स लाइन को कितने जगह पर टच कर रहा है। तो हम देखते हैं ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और इसमें इस तरह का एक कर्व खींचा हुआ है। ठीक है, हम लोग देखते हैं ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और इसमें एक कर्व खींचा हुआ है इस तरह से। जरा देख के बताइए ये जो कर्व खींचा गया है वो कितनी जगह पे टच कर रहा है, एक्स लाइन को एक जगह पे टच कर रहा है, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा वन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। लिखा है समीकरण युग्म, ये पहला इक्वेशन, ये दूसरा इक्वेशन दिया है और पूछ रहा है बताइए किस तरह का हल होगा। इसके बारे में किस तरह का हल होगा, ये तीन टाइप का हल होता है। एक होता है अद्वितीय हल, एक होता है अनेक हल, एक होता है कोई हल नहीं। यानी कि अगर रैखिक समीकरण दिया रहे तो उसका हल कितने तरह का होता है, तीन तरह का होता है। आप इसके फर्स्ट वाला वीडियो, ये चौथा सेट हम लोग देख रहे हैं ना, इसका जो पहला सेट जो कराया गया था, इसका जो पहला सेट कराया गया था उसमें जाकर आप एक बार वीडियो देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा इस तरह के सवालों को देखने के लिए। उसमें सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर किया गया था। यानी इसमें क्या बताया गया है कि अगर A one by A two बराबर नहीं होता है B one by B two का, तो इसमें कहते हैं अद्वितीय हल। अगर A one by A two बराबर होता है B one by B two और वो भी बराबर होता है C one by C two का, तो वो अपरिमित रूप से अनेक हल होता है। और यदि A one by A two बराबर होता है B one by B two का और वो बराबर नहीं होता है C one by C two का, तो उसका कोई हल नहीं होता है। जो अद्वितीय हल होता है उसे हम लोग प्रतिच्छेदी हल भी कहते हैं, और जो अपरिमित रूप से अनेक हल होता है उसे हम लोग संपाती हल भी कहते हैं, और जिसका कोई हल नहीं होता उसे समांतर हल भी कहते हैं। चलिए इस सवाल को देख लेते हैं। देखिए एट नंबर हमें लिखे हैं, यहाँ से ए वन का वैल्यू टू, ए टू का वैल्यू थ्री और B two, sorry A A one का वैल्यू टू है, बी वन का वैल्यू थ्री है और सी वन का वैल्यू वन है। यहाँ से सारा A one B one C one, यहाँ से A two B two C two. चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो देखिए इसमें ए वन का वैल्यू टू है, थ्री है, फोर है, इसको इक्वल करते हैं पहले, तो two by six, three by nine और फोर बाई इलेवन। यहाँ देखते हैं कटने पर A one by A two बराबर B one by B two, लेकिन बराबर नहीं हो रहा C one by C two, तो कैसा हो लगा, कोई हल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कोई हल नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे देखिए सेम सवाल है, two x plus three y equal to five और four x plus six y equal to fifteen का हल कैसा होगा। अद्वितीय हल है, दो हल है, अनंत हल है, कोई हल नहीं है, तो इसको हम छोड़ रहे हैं, सेम है, एट और नाइन एकदम सेम दिया हुआ है। ठीक है, तो ये आप लोग देख लीजिएगा खुद से। क्वेश्चन नंबर टेन में आते हैं, कह रहा है रैखिक समीकरण युग्म का x का वैल्यू y का वैल्यू, देखो x का वैल्यू, x का वैल्यू एक बार दिया है a और x का वैल्यू एक बार दिया है b। चलिए हम लोग पहले कर्व खींच लेते हैं, ये x axis है, ये y axis है, और ये आपका जो है मूल बिंदु है जिसे ओरिजिन कहते हैं। अब सवाल क्या पूछा है, बोला है कि आपके पास x का वैल्यू a है, सपोज कर लेते हैं x का वैल्यू क्या है, a है, यानी कि मान लेते हैं कि x जहाँ पे कोई पॉइंट a है तो इसका एक लाइन अगर खींचेंगे तो ऐसे लाइन खींचाएगा। ठीक है, और दूसरा बोला है कि x का ही वैल्यू कुछ और भी है, एक और x का वैल्यू जो कि b है, तो मान लेते हैं b का अगर यहाँ पे है, यहाँ पे पॉइंट है, तो इसको ऐसे मिला दिया जाता है। तो ज़रा बताइए, तो ये जो दो लाइन खींचा गया है वो दोनों का दोनों लाइन एक दूसरे पर किस तरह का लाइन है, समांतर लाइन है, यानी इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, ठीक है, और पेन चेंज कर लेते हैं, हो जाएगा समांतर हल। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोला है यदि थ्री एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टीन और टू एक्स माइनस वाई बराबर वन, तो बताइए जरा y का वैल्यू कितना होगा। तो ये हम लोग पढ़े भी हैं और इस तरह का सॉल्यूशन के लिए तीन सॉल्यूशन एनसीईआरटी बुक में आइडेंटिफाई करवाया गया है, बताया गया है। पहला था प्रतिस्थापन विधि, दूसरा है विलोपन विधि, तीसरा है वज्रगुणज विधि। तो आपको जिसमें से जो अच्छा लगे उसमें से किसी एक को अच्छे से तैयारी कर ले, क्योंकि एग्जाम में इस टाइप का सवाल देता है और सब्जेक्टिव में भी रहता है। ठीक है, हम लोग अभी ऑब्जेक्टिव क्लियर कर रहे हैं। अगर आप लोग का कमेंट अगर उस तरह से रहता है कि सर हमें सब्जेक्टिव के बारे में भी हिंट कीजिए जो दो हज़ार चौबीस में एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो अगर आपका रिस्पांस अगर उस तरह से आता है तो हम लोग कोशिश करेंगे झारखंड और बिहार के सभी बच्चों के लिए कह रहे हैं। अगर आप लोग के लिए अगर कमेंट आता है वीडियोस में कि सर सब्जेक्टिव के लिए भी बनाइए, तो हमारी जो टीम है वो इस बारे में विचार करेगी और जितना जल्दी हो सके बोर्ड लेवल की तैयारी के लिए आपको पूरी तरह से कंप्लीट सॉल्यूशन जो है वो करवाया जाएगा। ठीक है, गवर्नमेंट की तरफ से जो क्वेश्चन पेपर आया हुआ है हम लोग उससे भी पिक कर रहे हैं और उससे आए हुए सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो है एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो सारे सवालों को एक एक करके करवाया जाएगा।
वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो हम जो सॉल्यूशन किए हैं वो प्रतिस्थापन विधि से, विलोपन विधि से किए हैं। देखिए पहला इक्वेशन ये दिया हुआ है और दूसरा इक्वेशन ये है। तो आप लोगों को क्या करना है, हम सबसे आसान तरीका बताते हैं बच्चों। बहुत सारे बच्चों को क्या है कि कन्फ्यूज़न होता है कि सर साइन हम क्या लें, मेरा साइन से प्रॉब्लम हो जाता है, माने माइनस प्लस लेने में बहुत सारे बच्चों को बहुत कन्फ्यूज़न होता है, तो इसके लिए वो बहुत सारे कन्फ्यूज़न में ही रहते हैं। इसलिए क्या करना है आपको कि इक्वेशन को पहले देखिए कि एक जैसा होना चाहिए, दोनों इक्वेशन को एक जैसा पहले कर दें, यानी कि इसके फर्स्ट में अगर x है तो इसके फर्स्ट में भी x कर दीजिए, सेकंड में अगर y है तो सेकंड में भी y कर दीजिए, ठीक है। और इक्वल टू के इधर अगर कोई नंबर है तो उसे भी वैसे ही कर दीजिए, यानी कि दोनों नंबर को जो है एक जैसा कर देना है, ठीक है। और एक जैसा करने के बाद आपको क्या करना है कि इसके फर्स्ट वाला डिजिट से इस पूरे इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। और इसके फर्स्ट डिजिट से इस इक्वेशन को पूरा मल्टीप्लाई कर देना है, पूरा का पूरा। तो यहाँ टू है, टू से सबको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए two three six plus two y two y fourteen plus two sorry fourteen into two twenty eight. इधर क्या करना है, थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री टू सिक्स माइनस का माइनस थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री वाई और यहाँ पे थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे two y plus five three y five y हो गया, ट्वेंटी एट में से थ्री चला गया तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बच गया, तो वाई का वैल्यू कितना आ गया, तो वाई का वैल्यू हो गया आपका फाइव। अगर आपको फिर x का वैल्यू चाहिए तो आप इक्वेशन वन या टू दोनों में से जिसमें रखना चाहे रख दीजिए, तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन हमसे पूछा गया है केवल y के बारे में, तो y देखिए कितना है, फाइव आया, तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा फाइव। क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं, दो चरों वाले रैखिक समीकरण, ये देखिए समीकरण दिया हुआ है, ठीक है, ये समीकरण जो है दिया हुआ है, इसका कितना हल होगा। देखिए मेरे पास एक ही इक्वेशन दिया है, a x plus b y plus c equal to zero. तो इसमें क्या है कि अगर आप x का वैल्यू वन रखते हैं तो y का वैल्यू कुछ आएगा, फिर आप टू रखेंगे तो यहाँ वो x का वैल्यू कुछ आएगा, मतलब कि x का वैल्यू आप जितना जितना चेंज करते जाओगे y का वैल्यू उतना चेंज होता जाएगा। आप अगर वन बिठाओगे तो y का वैल्यू कुछ और आएगा, मैंने x का वैल्यू कुछ और आएगा। X के यहाँ पे अगर आप टू बैठाते हो तो y का वैल्यू कुछ और आएगा, थ्री बैठाओगे तो कुछ और आएगा, तो यानी कि ये चेंज होते रहता है। तो इसको कहते हैं अपरिमित रूप से अनेक हल, यानी कि इसका जो सॉल्यूशन होगा इसका वो अनेक हल होगा, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह भी हम नहीं बताएंगे, आप लोग खुद बनाइएगा कैसे करना है। जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह जैसे बताए थे, क्वेश्चन नंबर तेरह उसी टाइप से है। आपको क्या करना है, एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टीन, एक्स माइनस वाई बराबर फोर जो है दोनों को सेपरेटली करना है, फर्स्ट वाला काट देना है, जो आएगा उसे हम सॉल्व कर लेंगे। जैसे कि अभी ग्यारह नंबर सवाल बताए थे ना, सेम उसी तरह से है। तो ग्यारह नंबर वाला सवाल जो है आप लोग को देखते हुए एकदम सेम प्रोसेस एकदम सेम है, उससे आप सॉल्व करके बताइएगा एक्स वाई कितना वैल्यू आ रहा है। क्वेश्चन नंबर चौदह में आता है, द्विघात समीकरण का मानक रूप क्या होता है। जो द्विघात समीकरण होता है, द्विघात समीकरण यानी एक्स स्क्वायर का जो समीकरण होता है उसका मानक रूप कैसा होता है, तो स्क्वायर के फॉर्मेट में होता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है इसका बी हो जाएगा, A x square plus B x plus C. ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आता है, लिखा हुआ है यदि द्विघात समीकरण, ये समीकरण दिया हुआ है कि मूल क्या है, समान है, तो मूल समान है तो मूल निकालने का फॉर्मूला क्या है, मूल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है वो देखिए पहले, x बराबर minus b plus minus root under d by two a by two a. ठीक है, अब जरा देखिएगा होता क्या है, हो क्या रहा है कि यहाँ पे कह रहा है मूल समान है, मूल समान है मतलब ये जो पोर्शन होगा आपका d का जो वैल्यू होगा, ये जो d है ये d हो जाएगा जीरो, यानी d zero होगा, ये पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, ये पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, तो क्या बच जाएगा यहाँ पे, माइनस बी बचेगा बाई टू ए बचेगा, बस यही बचेगा, minus b by two a. देखिए ऑप्शन कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी पर है। ठीक है, समझ में आया। देखिए आगे सवाल पूछा गया है, सोलह नंबर में लिखा है द्विघात समीकरण ये जो दिया हुआ है इसमें विभिक्तकर निकाले। विभिक्तकर का मतलब होता है डी निकालना है। ठीक है, चलिए देखिए निकालते हैं। ये इक्वेशन दिया हुआ है, इसमें से बताइए ए का वैल्यू हो गया आपका नाइन, बी का वैल्यू हो गया माइनस सिक्स, सी का वैल्यू हो गया वन। अब डी निकालने का छोटा सा फॉर्मूला कभी कभी पूछ लेता है, डी निकालने का फॉर्मूला बताइए, तो ये डी निकालने का फॉर्मूला है। ठीक है, <clears throat> बी का वैल्यू है सिक्स, सिक्स का हो गया thirty six minus four into a into c, यानी हम माइनस करते हैं तो थर्टी सिक्स में थर्टी सिक्स चला जाएगा तो जीरो, यानी डी का वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो, डी का वैल्यू जो है आपका जीरो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह में आते हैं, निम्न में से द्विघात शून्य सूत्र ज्ञात करें, द्विघात सूत्र ज्ञात करें। यहाँ तो ऑप्शन ही नहीं है, यहाँ पर कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो कैसे ऑप्शन बताएं। कह रहा है कि निम्नलिखित में से द्विघात सूत्र बताइए, तो द्विघात सूत्र है ही कहाँ, द्विघात सूत्र निकालने का फॉर्मूला तो होता ही है, फॉर्मूला क्या होता ही है, लेकिन इसका ऑप्शन ही नहीं दिया हुआ है तो इसको हम छोड़ रहे हैं।
आगे आते हैं, लिखा है यदि two x square plus k x plus three बराबर ज़ीरो का मूल अगर समान है तो के का वैल्यू बताइए। देखिए इसमें भी ऑप्शन नहीं है। चलिए इसको सॉल्व करें क्योंकि क्वेश्चन पूरा है, ऑप्शन नहीं दिया है। अब देख के बताइए जरा से, देखिए यहाँ पे सॉल्यूशन कर रहे हैं, इसको देख के बताइए कि इसमें पहले ध्यान रखने वाली बात है कि मूल क्या है, समान है। तो मूल अगर समान है तो बताइए d का वैल्यू कितना होगा, ज़ीरो होगा। अगर मूल समान है तो d का वैल्यू क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। और d निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four a c होता है, ठीक है, बराबर ज़ीरो हो जाएगा। अब देखिए b का वैल्यू कितना है यहाँ पे, b का वैल्यू हो गया आपका k, यानी कि के स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस फोर इंटू ए, ए कितना है आपका टू है, इंटू सी, सी कितना है थ्री है, इक्वल टू कितना हो जाएगा ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, के स्क्वायर माइनस चार गुना दो गुना तीन, चार दूनी आठ, आठ सोलह आठ तिया चौबीस, इक्वल टू ज़ीरो। इधर हो जाएगा तो बचेगा के स्क्वायर बराबर चौबीस, और अगर के निकालेंगे तो रूट अंडर चौबीस, बाकी आप रूट से इससे निकाल सकते हो, चूंकि ऑप्शन दिया नहीं है इसलिए हम यहीं पे छोड़ देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यदि b square minus four a c equal to zero है तो मूल कैसा होगा। देखिए यहाँ पे ये जो दिया हुआ है ये तो डी ही निकालना का फॉर्मूला है ना, डी निकालने का, डी निकालने का फॉर्मूला क्या है, इक्वल टू ज़ीरो, एक होता है ग्रेटर देन ज़ीरो या लेस देन ज़ीरो। अगर ये बराबर ज़ीरो है तो इसका मतलब मूल वास्तविक होगा और समान होगा, ग्रेटर देन है तो वास्तविक होगा और असमान होगा, लेस देन है तो वास्तविक होगा ही नहीं। यहाँ पे देखिए बराबर दिया है, यहाँ देखिए बराबर दिया है, तो बराबर दिया क्या होगा, मूल वास्तविक और समान, यानी बराबर होगा और वास्तविक होगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखिएगा सेम है, इसको छोड़ देना चाहेंगे, द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करें, ठीक है। अब कैसे निकालना है, चलिए मूल देखिए दो तरीके से निकल जाएगा। हम लोग जो नाइन्थ क्लास में पढ़े थे इसके बीच वाला टर्म को ब्रेक करके उससे ही बन जाएगा, और अगर नहीं देखे तो उससे बन जाएगा, या डी निकालने वाला से। देखिए यहाँ पे हम लोग बनाते हैं x square minus x minus six लिखा हुआ है, तो हम लोग क्या करें, बीच वाला टर्म को दो पार्ट्स में ब्रेक करना पड़ता है। हम किसमें ब्रेक किए हैं देखिएगा, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, इसको ब्रेक किए हैं three x plus two x में, तो माइनस होने पर यही पहुंच जाएगा।
<clears throat> Minus six equal to zero, इन दोनों में कॉमन निकाले और इन दोनों में कॉमन निकाले, यहाँ दोनों से कॉमन एक्स निकल गया, यहाँ पे बच गया एक्स माइनस थ्री और प्लस टू कॉमन निकाले दोनों से एक्स माइनस थ्री, ये दोनों ब्रैकेट वाला सेम थे इसलिए दोनों एक जगह पर, और ये वाला और ये वाला नंबर यानी एक्स प्लस टू नंबर एक जगह पर बराबर जीरो। दोनों को इक्वेट किए जीरो से तो x minus three equal to zero, x plus, x plus two equal to zero, यानी एक्स का वैल्यू एक बार गया थ्री और टू, थ्री माइनस टू या minus two three, three minus two, देखते हैं थ्री माइनस टू किधर है, थ्री माइनस टू नहीं है तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन आप अलग से बना सकते हो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पूछा गया है कि ए एक एपी का सीरीज है, ठीक है, और इसमें बताया गया है कि बताइए सार्वंतर कितना हो। तो सार्वंतर निकालने हम लोग क्या करते हैं, आगे वाले टर्म से माइनस कर देते हैं, तो सिक्स में से टू गया तो बच गया फोर, इजी था। क्वेश्चन नंबर बाईस लिखा हुआ है कि एक एपी दिया हुआ है और पूछ रहा है इसका कौन सा जो टर्म होगा वो आपका सेवेंटी एट होगा। तो सेवेंटी एट होगा यानी कि देखिए इस नंबर को बढ़ाते चलेंगे तो कहीं ना कहीं तो सेवेंटी एट आएगा ही आएगा। तो जब सेवेंटी एट आएगा तो वो सेवेंटी एट जो है वो कितने नंबर पर आएगा, यानी नंबर निकलिए आपका लास्ट टर्म हो जाएगा। देखिए कैसे निकलेंगे आप, ए दिया हुआ है थ्री, डी निकालें फाइव और ए एन यानी सेवेंटी एट दिया हुआ है और हमसे निकाला, निकालने के लिए पूछा गया कि एन कितना होगा, ठीक है। तो ए, ए एन बराबर सेवेंटी एट हो गया और ए एन का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं A equal A plus N minus one D into seventy eight. तो हम लोग इसमें सारा का सारा वैल्यू जो एक करके बिठाते हैं तो मेरा जो आंसर कुछ इस तरह का आ रहा है। ए का वैल्यू थ्री, एन का वैल्यू पता नहीं, डी का वैल्यू फाइव हो गया, सेवेंटी एट हो गया। इधर देखिए थ्री प्लस में इधर के माइनस हो गया है, यानी N minus one equal to seventy five, seventy five देखिए मल्टीप्लाई में इधर के डिवाइड, ये पूरा का पूरा कट गया फिफ्टीन टाइम्स में, यानी माइनस में था इधर आके प्लस हो गया, यानी कि एन का वैल्यू कितना सोलह। यानी कहने का मतलब है कि इस एपी को अगर हम सोलहवें टर्म तक बढ़ाते हुए चलें, इस एपी को देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह तक बढ़ाते चलेंगे तो क्या मिलेगा सेवेंटी एट, यानी आंसर क्या हो जाएगा सोलह। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर आते हैं, ये भी <clears throat> उसी तरह से है। पूछ रहा है कि दस और दो सौ पचास के बीच में ऐसी कितनी संख्या है जो चार से कटती है, दस और एक सौ पचास, दो सौ पचास। पूछा गया था दस से लेकर दो सौ पचास के बीच में। पहले क्या है कि हम लोग पहले निकाल लेते हैं क्या है, तो पहले एपी बनाते हैं। दस तो कटेगा नहीं चार से, ग्यारह नहीं कटेगा, बारह कटेगा नहीं। एपी का पहला सीरीज हो गया बारह, फिर तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस बीस, तो ये हो गया। उसके बाद हमारा डॉटेड लाइन से इस्तेमाल किया लास्ट से, तो लास्ट से देखते हैं तो 250 दिया हुआ है, तो 250 तो मेरा कटेगा नहीं, तो दो सौ उनचास वो भी नहीं कटेगा, 248 वो कट जाएगा। यानी एपी का सीक्वेंस जो है मेरा ये तैयार हो गया, जिसमें ए का वैल्यू हो गया ए, अ, ट्वेल्व, डी का वैल्यू निकालें दोनों माइनस करके 4, और ए एन का वैल्यू हो गया। तो यानी ए एन दे दिया है two forty eight, A N का value A plus N minus one D two forty eight, A का वैल्यू 12 है, एन का वैल्यू नहीं पता 1, डी का वैल्यू हो गया 4, टू फोर्टी एट। ये इधर 12 प्लस में था, इधर आके माइनस में हो गया, यानी कि माइनस करने पर 236, डिवाइड करने पर एन का वैल्यू कितना आ गया 6। अगर किसी बच्चे को समझ में नहीं आ रहा हो वो कमेंट में बता दीजिएगा, अगला वीडियो में क्या है कि इसको डिटेल फिर से समझा दिया जाएगा। तो इसका 60 आंसर हो जाएगा 23 का। <clears throat> 23 का आंसर जो है वो 60 हो जाएगा, option number B. Question number 24 पे आते हैं। 24 लिखा है प्रथम ए और अंतिम पद डैश वाली एपी के एनवा पद ज्ञात कीजिए। बाबू देखो ये क्वेश्चन ही पूरा नहीं है, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है पूरा नहीं है इसलिए इसको नहीं बना रहा है। 25 भी क्वेश्चन पूरा नहीं है, देखिए आप क्वेश्चन खुद देख सकते हो, क्वेश्चन जो है वो पूरा नहीं है। 26 पे आते हैं, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी आकृति समरूप नहीं है। समरूप का मतलब होता है वैसी आकृति जो देखने में एक जैसी होती है। तो देखिए वृत्त एक जैसा होता है, छोटा बड़ा हो, वर्ग भी होता है, समबाहु त्रिभुज भी होती है, कौन सा नहीं होगा? ये आपका समद्विबाहु त्रिभुज जो है वो समरूप आकृति नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, 27 में लिखा है यदि बी डी ई पैरेलल होगा, बी सी यहाँ पैरेलल दिया नहीं है, बस ये वाला छोड़ होता, पता नहीं क्वेश्चन सेट करने वाला क्या समझ के क्वेश्चन सेट कर रहा था। एक त्रिभुज दिया हुआ है इस टाइप का है, ठीक है, और इसमें, अ, पैरेलल दिया हुआ है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे शायद ई होगा, पहले डायग्राम देख लेते हैं। और एक पैरेलल लाइन खींचा हुआ है ऐसे, जो कि डी और ई है, डी है और ई है। अब बोला है कि ए डी, ए डी जो है वो 3 दिया हुआ है, बी डी, बी डी जो दिया है 1.5 दिया है, ए सॉरी ई सी, ई और सी जो है 1 दिया हुआ है, तो ये पूछ रहा है। तो हम लोग थेल्स पर में पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं जरा बताइए। A D by B D और ए ई बाई सी पढ़े, यानी कि इसका आंसर कितना हो जाएगा, देखिए थ्री बाई वन पॉइंट फाइव, ठीक है, इक्वल टू करेंगे ए ई पता नहीं है और ये दिया हुआ है आपका 1, ये पॉइंट हटेगा ऊपर चला जाएगा 30, यानी कितना हो जाएगा ये थर्टी बाई वन पॉइंट फाइव और इक्वल टू क्या हो जाएगा बताइए, इसमें देखेंगे तो ए ई का वैल्यू पता नहीं है, नीचे वन, ये थर्टी चला गया, पॉइंट नहीं बचेगा और, ठीक है, ये पॉइंट नहीं बचेगा, केवल पंद्रह होगा, ठीक है, इसको हटा देते हैं, यहाँ पे जो है पॉइंट नहीं होगा, यहाँ से पॉइंट हट जाने के बाद क्या है कि यहाँ पे केवल पंद्रह हो जाएगा और ये आपका ए ई हो जाएगा और नीचे जो है वन हो जाएगा। ये कटने पर कितना आ जाएगा टू, और आपको मालूम है इधर मल्टीप्लाई इधर डिवाइड हो जाएगा, नहीं कि डिवाइड में मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा आंसर टू। देखिए टू कहाँ दिया हुआ है, सी पर, option number C. Question number अट्ठाईस देखिए, यदि A B C dash P Q R, ये क्वेश्चन पूरा नहीं है, आप देखिए क्वेश्चन जो है वो पूरा नहीं है, तो अट्ठाईस नंबर हम छोड़ देते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन ही पूरा नहीं है। क्वेश्चन नंबर उनतीस पर आइए, ए बी सी और बी डी ई दो समरूप त्रिभुज इस प्रकार है कि डी भुजा जो है बी सी का मध्य बिंदु है। देखिए डायग्राम देखिए, यहाँ पे ए बी सी एक त्रिभुज बनाए हैं, ठीक है, और इसमें डी इस तरह से है कि बी सी का मध्य बिंदु है, तो हम यहाँ पे एक मध्य बिंदु ले लिए हैं, ठीक है, ये मध्य बिंदु है और इस प्रकार से बना दो त्रिभुज बन रहा है। और देखिए क्वेश्चन जो बोल रहा था दो त्रिभुज है ए बी सी और डी ई एफ, ऐसा सभी सवाल होता है तो इसका आंसर जो है वो आपका सी नंबर का रहता है, लेकिन देखिए कैसे वो देखिएगा। तो ए बी सी का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज बी डी का क्षेत्रफल किए हैं, तो ए बी सी में हम ये वाला भुजा लिए हैं क्योंकि समरूप त्रिभुज की भुजाएं समानुपातिक होती है और किसी भी दो समरूप त्रिभुज की भुजाओं का रेशियो निकालकर अगर उसका स्क्वायर निकालते हैं तो उसका क्षेत्रफल का अनुपात होता है। तो बी सी लिए हैं और नीचे बी डी लिए हैं छोटा वाला का, ठीक है, दोनों का स्क्वायर किए हैं। बी सी टोटल यहाँ से यहाँ तक पूरा का है, तो हम इसको बी डी प्लस बी डी लिख सकते हैं, यहाँ पे बी डी होगा, नीचे बी डी, यहाँ भी होगा बी डी, और नीचे तो पहले से बी और डी मौजूद है, तो एक बी डी खत्म हो गया। अब इसमें आप देखिएगा तो एक खत्म हो गया तो ऊपर में क्या बचेगा, बी डी बी डी खत्म, यानी कि इसको B D plus B D लिख सकते हैं, यानी कि टू बी डी होगा, टू बी डी होगा और नीचे से है बी डी, तो बी डी और बी डी कट जाएगा, बचेगा दो, दो का स्क्वायर हो गया चार और नीचे एक का स्क्वायर हो गया एक, यानी आंसर कितना हो गया चार अनुपात एक। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस पे आते हैं। तीस लिखा हुआ है, दस मीटर लंबी एक सीधी एक दीवार पर टिकाने पर भूमि से आठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित खिड़की तक पहुंचती है, दीवार के आधार से सीढ़ी के निचले सिरे के दूसरी दूरी क्या होगी। देखिए सवाल क्या बोला है, एक इस तरह का दीवार है, ठीक है, और इसके ऊपर में कोई खिड़की है, वहां से देखा जा रहा है एक सीढ़ी लगा के, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए कि जहां दीवार का जो पाद बिंदु था वहां से सीढ़ी जो लगाया गया उसका डिस्टेंस क्या होगा, ठीक है। देखिए तो ये दे दिया आपका 10, ये दिया 8, तो आपको मालूम होगा ये दीवार जो है 90 डिग्री खड़ा होगा, 90 डिग्री बनेगा, समकोण त्रिभुज बनेगा। ये कर्ण हो गया, ये लंब हो गया, ये आधार पूछा गया है। तो आधार निकालने का फॉर्मूला देखिएगा, आधार बराबर रूट अंडर लंब स्क्वायर सॉरी कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, कर्ण कौन है 10, ये हो गया आपका लंब, 10 का स्क्वायर हो गया 100, 8 का स्क्वायर हो गया 64, माइनस करने पर 36, इसको रूट से कितना आएगा 6, ठीक है। इसका जो आंसर हो जाएगा 36 का 6 हो जाएगा, option number C. Question number 31 पे आते हैं। 31 में देखो क्या लिखा हुआ है, एबीसी एक त्रिभुज है और इस तरह से है कि एसी और बीसी बराबर है और ये कंडीशन दिया है, तो बताइए कि इसमें से कौन, ए वाला ए होगा, बी वाला होगा, सी वाला होगा, 90 डिग्री कौन होगा। चलिए देखिएगा, पहले डायग्राम के हिसाब से बना लेते हैं। तो बोला है कि एक त्रिभुज बनाइएगा, तो त्रिभुज बना दिए जिसमें ए सी और ये पैरेलल दिखाने की बोला गया, तो यानी कि हम एक लाइन खींच दिए, एक त्रिभुज, पहले तो कैजुअल एक त्रिभुज बनाइए। इसे बोला पैरेलल लाइन दिखाई, तो पैरेलल लाइन तो ये होगा नहीं, तो पैरेलल लाइन ये और यही होने वाला है, ये दोनों पैरेलल लाइन दिखाते हैं। तो अगर हम पैरेलल लाइन दिखाते हैं तो ज़रा देखिए ध्यान से, बोला था ए बी, सॉरी ए बी नहीं, ए सी और बी सी पैरेलल, ये दोनों पैरेलल दिखाए तो जाहिर सी बात है ए यहाँ पे होगा, बी यहाँ पे होगा, सी यहाँ पे होगा, ये बनेगा 90 डिग्री का। इसको पहले कंडीशन मैच करवा लेते हैं। तो ए सी ए बी, ए बी कर्ण बराबर टू ए सी स्क्वायर दिया हुआ है, ये दोनों पैरेलल लाइन है, यानी कि ये वाला लाइन और ये वाला लाइन बराबर होगा दोनों। यहाँ पे बराबर देखते हैं तो ए बी का स्क्वायर जो है तो हो जाएगा टू ए सी स्क्वायर। तो टू ए सी जो लिखा है इसको ए सी प्लस ए सी कर सकते हैं दो बार, और ए सी का ए सी रखे हैं, इसके जहाँ पे बी सी डाल दिए हैं, यानी कि देखिए कर्ण बराबर यानी कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर है, यानी कि समकोण त्रिभुज को फॉलो करता है। इसका जो सी हो जाएगा वो हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। इसका जो कोण होगा सी वो हो जाएगा आपका 90 डिग्री, किधर है सी 90 डिग्री हो जाएगा। चलिए अब यहाँ से सारा सवाल देखते हैं फटाफट एकदम स्पीड में, वीडियो कुछ ज़्यादा लंबा हो रहा है। क्या लिखा है, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को क्या कहते हैं। कोई वृत्त है उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को। स्पर्श रेखा जिस पॉइंट पर होती है, स्पर्श रेखा जिस भी पॉइंट पर होती है उस पर क्या कहते हैं? स्पर्श बिंदु कहते हैं। बाह्य बिंदु तो होगा नहीं, स्पर्श बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पर्श बिंदु। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे आते हैं। लिखा है यदि किसी वृत्त के दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी है दस, तो तुमसे पूछा गया है, हमसे पूछा यह गया है कि वृत्त की त्रिज्या क्या करें। एक वृत्त है, दो समांतर रेखा इस तरह से इस तरह से है, दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है? दस है, तो इसकी त्रिज्या कितना होगा? आधा, तो आधा कितना हो जाएगा? पाँच। इसका आंसर हो जाएगा पाँच। थर्टी फोर में क्या बोला है कि आपके पास ओ केंद्र का एक वृत्त दिया है, ये रिपीट सवाल है, जिसमें टी एक बाहर में पॉइंट है, यहाँ से दो स्पर्श रेखा खींचा गया इस तरह से, और दोनों स्पर्श रेखा इस तरह से बन रहा है कि ये इस तरह से कौन बनाती है, ये ओ है, ये बन रहा है आपका अस्सी डिग्री। तो पूछा गया है बताइए पी टी क्यू, यहाँ पे आपका टी कर देते हैं, सही पी है और यहाँ पे क्यू है, तो हमसे क्या पूछा गया है पी टी क्यू, यानी ये एंगल कितना होगा, तो आपको मालूम होगा ये टी सबको जोड़ने पर आता है तीन सौ साठ डिग्री, जिसमें से ये नब्बे डिग्री होता है, यहाँ पे नब्बे डिग्री, यहाँ पे दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में से अस्सी चला गया तो कितना बच गया सौ, इसका आंसर क्या हो जाएगा सौ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे आते हैं। स्पर्श बिंदु पर खींची गई, स्पर्श बिंदु पर खींची गई त्रिज्या उस पर क्या होती है? लंब होती है। अब देखिए क्वेश्चन ही समझ जाइए उसमें क्या पूछ रहा है कि स्पर्श खींची गई त्रिज्या स्पर्श बिंदु पर, मान लेते एक वृत्त है, इस पर कोई स्पर्श रेखा से बिंदु लाइन खींचा गया है और केंद्र से अगर कोई लाइन खींचेंगे तो क्या होगा, लंब बनाएगी, इसका हो जाएगा लंब। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स जो है वो दिया ही नहीं है पूरा क्वेश्चन। आर त्रिज्या वाले वृत्त को त्रिज्या जिसका कोण पी है, अब देखिए त्रिज्या दे दी है आर और कोण भी दे दिया है आपका पी, तो त्रिज्या का क्षेत्र क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, थीटा कितना हो गया पी, नीचे है तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर तो पाई रह जाएगा और आर स्क्वायर में बड़ा वाला आर हो जाएगा, ये वाला मेरे पास आंसर बन जाएगा और इसी को अरेंज करके हमको लिख देना है कि किस तरह से लिखाएगा। ठीक है, चलिए उम्मीद है ये समझ में आया होगा, ये दिया ही नहीं है ऑप्शन में, छोड़ देते हैं। क्वेश्चन थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन पे आते हैं। वृत्त के केंद्र से किसी बिंदु के बीच की दूरी क्या होगी? वृत्त के केंद्र से, वृत्त का केंद्र से किसी वृत्त के और किसी, देखिए सवाल क्या पूछा है, एक वृत्त बना हुआ है, आप पूछ रहा है कि इस वृत्त के केंद्र से किसी वृत्त के केंद्र किसी बिंदु पर खींच देते हैं एक लाइन, एक किसी एक लाइन खींच दी है इस तरह से, ये क्या कहलाएगी, त्रिज्या कहलाएगी।
थर्टी एट पे आते हैं। <clears throat> थर्टी एट में बोला एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई क्या है, चौदह दिया हुआ है, पाँच मिनट में कितना क्षेत्रफल बनाएगा? तो पाँच मिनट क्या बनाएगा देखिएगा। एक वृत्त है, मान लेते हैं घड़ी की सुई है पाँच मिनट यहाँ पे, पाँच मिनट कहाँ पहुँच जाएगी, यहाँ पहुँच जाएगी, इसका कुछ तो स्पेस घिरा होगा। देखिए त्रिज्याखंड का क्षेत्र बन रहा है, ये जो मिनट की सुई की लंबाई वही इसकी त्रिज्या हो जाएगा। और कोण पता करना है, देखिए कैसे, सुई की लंबाई दिया हुआ है चौदह, यानी त्रिज्या हो गया चौदह। एक मिनट में कितना कोण बनाएगा, तीन सौ साठ टोटल होता है, एक मिनट साठ बार साठ डिग्री का होता है, साठ मिनट का कट जाने पर, यानी एक मिनट में कितना बना रहा है छः, तो पाँच मिनट कितना बनाएगा तीस। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे थीटा बटे पाई आर स्क्वायर, थीटा का वैल्यू हो गया आपका तीस और तीन सौ साठ नीचे पाई आर स्क्वायर मैंने पाई और आर दो बार कट जाएगा, सबके काटने में कितना आंसर आ रहा है वन एक सौ चौवन बटा तीन, यानी one fifty four by three. देखते हैं आंसर कहाँ दिया है, one fifty four by three दिया ही नहीं है किसी ऑप्शन में, पता नहीं क्वेश्चन सेट करने वाला सुतल था का। केंद्रीय कोण और आर वाले त्रिज्याखंड क्षेत्रफल, ये तो पूरा का पूरा सवाल हटा दिया है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन तो दिया ही नहीं है, तो क्या बताएं इसमें। क्वेश्चन नंबर चालीस है, फोर्टी, और ये आज का अंतिम सवाल है, समझिएगा। त्रिज्या दिया है इक्कीस सेंटीमीटर वाले एक वृत्त का एक चाप केंद्र पर कितना का कोण बनाता है? एकदम इजी है, देखिए आर दे दिया है इक्कीस, कोण दे दिया है साठ, और पूछ रहा है कि त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल देखिए, त्रिज्या दे दिया है इक्कीस, कोण दे दिया है साठ, और त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ये होता है। और हमें ये आशा है कि इसमें आपको बस बैठाना है साठ बटा तीन सौ साठ, पाई आर स्क्वायर में से इक्कीस दिया हुआ है, और काट छाट के शायद आप ये खुद से ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। ये हमें आशा है कि आप लोग कर लीजिएगा। चलिए ये टोटल रहा चालीस सवाल और लगभग चालीस मिनट का वीडियो रहा, एक सवाल पे एक मिनट का समय दिए हैं। बहुत से सवाल इसमें स्पेंडिंग दिया हुआ है, ये सारे सवालों को अच्छे से कर लीजिए। इसके बाद जो है सिर्फ फाइव का वीडियो आएगा और उसमें क्या है, उसके बाद जो वीडियो बनेगा वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो वो सारा बनेगा। अभी जितना सवाल हम लोग कंप्लीट किए हैं वो एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा ही सवाल सही है, में ऐसा ही सवाल जो है ऑब्जेक्टिव में आती है और सब्जेक्टिव में भी बताया जाएगा कि किस तरह का बनता है। तो वीडियो के साथ बने रहें। किसी सवाल में कोई कन्फ्यूज़न हो तो हमें आप मैसेज कर सकते हैं, इसमें कमेंट कर दीजिएगा, हम हर एक कमेंट को ज़रूर पढ़ते हैं। धन्यवाद।